एक समय की बात है एक गाम में एक भूतिया घर था गाम वाले डर से उस घर के आसपास नहीं जाते थे गाम वालों का मानना था कि उस घर में एक जादूगर लड़की की आत्मा रहती है एक दिन गाम के कुछ साहसी बच्चे उस भूतिया घर में जाने का और उस घर में घूमन ये देखकर सारे बच्चे डर गए अचानक से वह लड़की की बहुत बच्चों के सामने आई और जोर जोर से हसने लगी और कहा कि अब तुम सब मेरी बंदी हो मैं किसी को जिन्दा नहीं छोड़ूंगी बच्चों को डर के मारे कुछ समझ नहीं आ रहा था लेकिन फिर भी पे हिम्मत नहीं हारे और सब एक साथ मिलकर बाहर निकलने का रास्ता डूड़ने लगे डूड़ते डूड़ते एक बच्चे को एक पुराने किताब बना जो की एक जादुई किताब था और उस किताब में एक जादुई मंत्र लिखा था जिसके उचारण करने से वह जाते हैं कि सारे दर्माजे और खिड़की अपने आप खुल गई और बच्चे दोर कर बाहर निकलाए उस दिन से वह घर भुत से आजाद हो गया गांब वालों ने सारे बच्चों के साहस की तारीफ की और सब कोई नाम भी दिया